आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमारा प्रश्न दिया गया निम्न पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। पहला हमारा है रासायनिक सूत्र, दूसरा हमारा है प्रतीक और तीसरा हमारा है आयन, ठीक है। तो चलिए देखते हैं रासायनिक सूत्र क्या होता है। रासायनिक सूत्र को आप केमिकल फॉर्मूला भी बोल सकते हो, ठीक है। रासायनिक मतलब केमिकल, ठीक है, सूत्र मतलब फॉर्मूला, तो इसको केमिकल फॉर्मूला भी ऑब्वियसली बोल सकते हो, ठीक है। चलिए अब ये हमारा रासायनिक सूत्र क्या होता है, अब हम इसको देखते हैं। जैसे रासायनिक सूत्र लिखने का जो तरीका होता है वो होता है, मान लो एक ए है हमारा, एक बी है, तो ए क्या है, परमाणु है, और ए जो है, बी जो है वो मान लो वो भी परमाणु है। ये क्या कर रहा है, ये इसको इलेक्ट्रॉन दे रहा है और ये क्या कर रहा है, ये इसको इससे इलेक्ट्रॉन ले रहा है। तो जो इलेक्ट्रॉन लेगा उस पर ऋण आवेश आता है, मान लो इस पे माइनस दो ऋण आवेश आया, इस पे प्लस का दो ऋण आवेश आया, ठीक है। तो इसने इलेक्ट्रॉन दो दिया, इसने दो इलेक्ट्रॉन लिया, इसलिए दो ऋण आवेश इस पे आया, इसलिए इसने इलेक्ट्रॉन लिया है, ठीक है। तो फिर क्या होता है, रासायनिक सूत्र हमारा बनता कैसे, पहला जो हमारा स्टेप होता है एस वन, उसमें क्या होता है, इस तरह हम लिखते हैं, इनके आवेशों को, तत्वों के आवेशों को इस तरह दर्शाते हैं। और फिर स्टेप टू में हम क्या करते हैं, देखिए स्टेप टू में हम क्या करते हैं, इन तत्वों के आवेशों का हम क्रॉस मल्टीप्लाई कराते हैं, मतलब जहाँ ए टू प्लस है और बी माइनस टू है, ठीक है, इनका हम क्या कराते हैं, इनका हम क्रॉस मल्टीप्लाई कराते हैं, ठीक है। तो फिर स्टेप थ्री में जब हम इनका क्रॉस मल्टीप्लाई करा लेते हैं तो फिर इनके आवेश के प्रतीक को मतलब प्लस दो है माइनस दो, चिन्हों को नहीं लिखते हैं, मतलब डायरेक्ट हम लिख देंगे ए टू और यहाँ बी टू, ठीक है। अब आप यहाँ चाहो तो दो कॉमन ले लो तो क्या सूत्र बन गया ए बी, ठीक है। इसी तरह हमारा देखो एन ए सी एल बनता है, एन ए सी एल कैसे, एन ए पे कितना चार्ज रहता है प्लस का, सी एल पे कितना रहता है माइनस का, माइनस प्लस प्लस एक माइनस एक, दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया, बन गया एन ए सी एल। इसी तरह आपके एम जी ओ का बनता है, ठीक है, एम जी पे प्लस दो और इस पे माइनस दो, इनका क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया M G two O two, और जब दो कॉमन लिया तो क्या आ गया एम जी ओ। ये रासायनिक सूत्र है, ठीक है। इसी तरह हमारा सब सूत्र बन जाते हैं, ठीक। तो रासायनिक सूत्र इस तरह हमारा बनता है, ठीक है। तत्वों को लिखते हैं, तत्वों के आवेश को लिखते हैं, ठीक है। तत्वों को लिखेंगे, पहला क्या है हमारा, तत्वों को लिखेंगे, ठीक है, तत्वों, फिर तत्वों के आवेश को ऊपर लिखेंगे, ऊपर लिखेंगे। फिर क्या करेंगे, फिर उनका क्रॉस गुणनफल करा देंगे, ठीक है, क्रॉस गुणनफल करा देंगे, लेकिन चिन्हों को नहीं लेंगे, चिन्ह को नेग्लेक्ट कर देंगे, चिन्हों को नहीं। फिर क्या होगा, जो कॉमन होगा उसको कॉमन ले लेंगे, अगर नहीं कॉमन है तो ऐसे डायरेक्ट लिख देंगे, और फिर हमारा वो बन जाएगा क्या, रासायनिक सूत्र। उसी को हम क्या बोल देंगे कि ये हमारा बच्चों क्या है, रासायनिक सूत्र है। समझ गए। दूसरा हमारा क्या दिया गया है, दूसरा हमारा दिया गया प्रतीक, ठीक है। चलिए प्रतीक देख लेते हैं।
तो प्रतीक क्या होता है? कुल कहने का मतलब प्रतीक। प्रतीक को अगर इंग्लिश में बोले तो बोलते हैं सिंबल। सिंबल क्यों बनाया जाता है? ठीक है, तत्वों को पहचानने के लिए प्रतीक बने हैं। तत्वों को पहचानने के लिए, पहचानने के लिए प्रतीक बनाए जाते हैं, ठीक है? ठीक है, अगर हम उदाहरण के तौर पे लिखे, जैसे सोडियम हो गया, क्लोरीन हो गया, क्लोरीन को सीएल सोडियम का ये आयरन का एफ़ ही है, जैसे इसका नाम तो फेरस है, ठीक है? तो जो नाम है, इस तरह से हमने इसका प्रतीक बना दिया। जैसे आप हो तो आपके अंदर आपका प्रतीक क्या है? ठीक है, आपको जैसे आपका फ्रेंड है, आपका फ्रेंड का नाम सोहन है तो उसका आप ऐसा ऐसे उसको बुला रहे हो, ठीक है? किसी का नाम शिवम है तो उसको शिवम, मान लो शिवम शर्मा है तो उसको एस एस बुला रहे हो तो आपने प्रतीक बना दिया उसको बुलाने का, ठीक है? तो एक सिंबल हो गया तो आपको उससे याद है, ठीक है? अगर आपको ये प्रतीक बन गया तो जब भी हमें रासायनिक अभिक्रिया करानी होगी तो हमें पूरा तत्व का नाम नहीं लिखना पड़ेगा और आराम से रासायनिक अभिक्रिया हम करा लेंगे, ठीक है? तो इसलिए प्रतीक बना और पहचान भी लेते हैं इसी तरह से, ठीक? चलिए आयन क्या होता है? अब हमारा प्रश्न है आयन। चलिए आयन देख लेते हैं। आयन हमारे दो प्रकार के होते हैं, ठीक है? आयन क्या होता है? अगर किसी तत्व पर कोई इलेक्ट्रॉन दे देता है या इलेक्ट्रॉन ले लेता है, तब उस पर आवेश आ जाता है, ठीक? तो उसे आयन कहते हैं। ठीक है, यहाँ हमने लिख दिया, यदि कोई परमाणु इलेक्ट्रॉन दे देता है या इलेक्ट्रॉन ले लेता है, फिर उस परमाणु को क्या बोलते हैं? आयन कहते हैं, ठीक है? तो अगर इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन वो ले रहा है, ठीक है? अगर इलेक्ट्रॉन ले रहा है मतलब वो क्या कर रहा है, कर्ज ले रहा है, ठीक है? और या मान लो इलेक्ट्रॉन दे रहा है, इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो जो इलेक्ट्रॉन देता है और जो इलेक्ट्रॉन लेता है, ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन दे देता है उसको वो होता है हमारा धातु, जो इलेक्ट्रॉन ले रहता है वो होता है अधातु, और जो इलेक्ट्रॉन दे रहा होता है वो हमारा हो जाता है धातु, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉन लेगा वो अधातु, जो इलेक्ट्रॉन देगा वो धातु। तो इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो इसको क्या बोलेंगे, ऋण आवेश, ठीक, या बोल देंगे ऋण आयन, ऋण आवेश वाला आयन ऋण आयन, ठीक है। और ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो यह कैसा हो जाएगा, धनायन हो जाएगा, ठीक है। जैसे हमारा सोडियम है, Na प्लस है ये, ठीक है, इसने एक इलेक्ट्रॉन दिया तो ये धनायन है, ठीक है। Cl माइनस है तो इसने एक इलेक्ट्रॉन लिया तो ये क्या है, ऋणायन है, ठीक है। या इसको सिंपली हम बोल देंगे आयन है। कौन सा आयन है ये, इसके चिन्ह देखने पता चलेगा, ठीक है, समझ गया। तो ये हमारा आयन होता है। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।